जखमी चेहरे वाली महिला की ये तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी वाइरल है इस फोटो को इसी साल सितंबर महिने में अफगानिस्तान के दश्टे बारची इलाके में हुए हमले का बता कर शेयर किया जा रहा है ये हमला जहां हुआ वहाँ अल्ब संक्यक समुदाय हजारा के लोग रहते थे इस हाथसे में लगबग 19 लोग मारे भी गए थे लेकिन वाइरल हो रही महिला की इस फोटो का हजारा समुदाय के इलाके पर हुए इस हमले से कोई संबंद नहीं है हमें यही फोटो गेटी इमेजस पर भी मिली जिसमें बताया गया था कि यह फोटो 9 अप्रेल 2016 को खींची गई थी कैप्शन के मताबिक फोटो में दिख रही महिला रजिया नूरिजाद दीदार है जो अफगानी चैनल टोलो टीवी पर काम करती है इसमें ये भी बताया गया था कि रजिया कंपनी की बस में सावार थी तब ही एक तालिबानी सुसाइट बॉमबर ने कार से बस में टककर मार दी इसमें वो गंभी रूप से घायल हो गई हमें टाइम मैगजीन की फोटो स्टोरी में भी रजिया की यही फोटो मिली मतलब साफ है कि 6 साल पहले हुए एक हमले की शिकार महिला की फोटो को अफगानिस्तान के काबुल में हुए हालिया हमले से जोड़ कर शेर किया जा रहा है ऐसी किसी भी फोटो वीडियो या पोस्ट को लेकर किये जा रहे दावे पर अगर आप फुशक है तो पड़ताल के लिए हमें बेजे हमारे वाट्सेप नमबर 96436-51818 या मेल आईडी webcoofattheraidthacoint.com पर